मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करने वाले या रेगुलर बेसिस पे मेरे वीडियोस को देखने वाले सभी लोगों को मैं दिल से नमस्कार करती हूँ और स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने चैनल में। आज का जो वीडियो है, टॉपिक से आप समझ गए होंगे, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के ऊपर है, लेकिन ये कोई इमला नहीं है। आज मैं लाई हूँ आपके लिए कि अगर आपको किसी टॉपिक के ऊपर किस तरह से निबंध लिखना है उसके बारे में हम बात करेंगे। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी जी का जन्मदिन हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं। तो आज के निबंध लेखन का जो विषय है वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी हैं। निबंध लिखने की शुरुआत करने से पहले कुछ आपसे बात करना चाहती हूँ। जब हम किसी विषय पर कोई भी निबंध लिखते हैं तो वो तो वो हम क्रमबद्ध ढंग से लिखते हैं और क्रमबद्ध ढंग से लिखे हुए विचारों को ही निबंध कहा जाता है। निबंध लिखने से पहले निबंध के विषय की प्रमुख बातें बिंदु के रूप में लिख लेते हैं, मतलब कुछ पॉइंट्स लिख लेते हैं, कुछ टॉपिक उसको अलग से नोट कर लेते हैं और छोटे-छोटे वाक्यों को सरल भाषा में लिख लेते हैं। जहाँ आवश्यकता होती है वहाँ उदाहरण भी दिए जा सकते हैं और विषय से संबंधित अगर कोई कविता है तो उस, उस कविता की पंक्तियाँ भी दी जा सकती हैं। यहाँ हम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के बारे में निबंध लिखने वाले हैं, तो उसकी रूपरेखा कैसी होगी, सबसे पहले हम प्रस्तावना बताएंगे, प्रस्तावना लिखेंगे, फिर उनकी बचपन और उनकी शिक्षा दीक्षा कैसे हुई उसके बारे में बात करेंगे। दक्षिण अफ्रीका में जिस तरह से गांधी जी गए थे उन्होंने और उन्होंने वहाँ अपनी जो शिक्षा ली उसके बारे में, फिर हम बात करेंगे स्वतंत्रता आंदोलन में गांधी जी का क्या योगदान रहा उसके बारे में, फिर गांधी जी के जीवन आदर्श क्या थे और लास्ट में उपसंहार, जिसको इंग्लिश में कहते हैं कंक्लूजन। आपको जो मैंने लिखा है, भारत की पुण्य भूमि पर अनेक महापुरुषों ने जन्म लिया, जिसमें से महात्मा गांधी भी एक हैं। गांधी जी के जीवन का उद्देश्य मानवता की रक्षा करना था। उसके लिए गांधी जी ने सत्य और अहिंसा को मूल मंत्र बनाया। भारत को स्वतंत्रता दिलाने तथा प्रेम एवं सद्भाव का मार्ग दिखाने वाले गांधी जी को हम देशवासी श्रद्धा से बापू कहते हैं। क्योंकि महात्मा गांधी ने राष्ट्र की गुलामी से मुक्त कराया, इसलिए उन्हें राष्ट्रपिता के नाम से भी जाना जाता है। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात राज्य के पोरबंदर नामक शहर में हुआ था। उनके बचपन का नाम मोहनदास था।
गांधी जी के पिता का नाम करमचंद गांधी तथा माता का नाम पुतलीबाई था। माता पिता के धार्मिक संस्कारों का गांधी जी पर गहरा प्रभाव पड़ा। गांधी जी की हाई स्कूल तक की शिक्षा राजकोट में हुई। इसके बाद कानून की पढ़ाई के लिए वे इंग्लैंड चले गए और अठारह सौ इक्यानवे में वहाँ से बैरिस्टर बनकर लौटे। गांधी में दक्षिण अफ्रीका जाना पड़ा। वहाँ काले मूल के लोगों पर गोरी सरकार के अन्याय और अत्याचारों को देखकर वे बड़े दुखी हुए। वे बहुत दुखी हुए। उन्हें सम्मानपूर्ण जीवन दिलाने के लिए उन्होंने बहुत संघर्ष किया। भारत लौटकर गांधी जी आज़ादी की लड़ाई में सक्रिय हो गए। चंपारण में उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ सत्याग्रह किया और किसानों को उनके चंगुल से मुक्त कराया। 1921 में असहयोग आंदोलन चलाकर भारत की जनता को अपने अधिकारों के लिए जगाया। इस आंदोलन से देशवासियों में स्वतंत्रता के प्रति नई चेतना का संचार हुआ। 1942 में गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गांधी जी को अनेक बार जेल यात्राएं करनी पड़ी, यातनाएं झेलनी पड़ी, परंतु वे अपने पद से विचलित नहीं हुए। गांधी जी के साथ अन्य स्वतंत्रता सेनानियों ने संघर्ष में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। 15 अगस्त 1947 को भारत स्वतंत्र हो गया और गांधी जी हमारे राष्ट्रपिता हुए। सत्य, अहिंसा और शांति के समर्थक गांधी जी समाज सुधारक भी थे। उन्होंने समाज से छुआछूत, नशाखोरी और सांप्रदायिक भेदभाव को दूर करने में अपना सारा जीवन लगा दिया। गांधी जी के सिद्धांतों का पालन करना ही उनके प्रति हमारी सच्ची श्रद्धांजलि होगी। तो गांधी जी एक बहुत ऊंचे व्यक्तित्व के व्यक्ति थे और उन्होंने बहुत सारे काम किए। हमारे देश को आज़ाद कराने से लेकर देश में जितनी भी बुराइयां व्याप्त थीं उसके विरोध में वो खड़े हुए। उन्होंने बहुत सारी बहुत सारी ऐसी बुराइयों को दूर करने में बहुत प्रयत्न करा, बहुत सारा जीवन अपना लगा दिया। जैसे छुआछूत था, नशाखोरी और बहुत सारे भेदभाव थे यहाँ पर। ऊंची जाति नीची जाति से संबंधित बहुत सारे भेदभाव को दूर करने में उन्होंने अपना सारा जीवन लगा दिया।
और स्वतंत्रता आंदोलन को सफल बनाने का बहुत सारा श्रेय गांधी जी को ही जाता है, आप सब लोग जानते हैं। इसीलिए उन्हें राष्ट्रपिता कहा जाता है, बापू कहा जाता है, क्योंकि स्वतंत्रता आंदोलन में उनका बहुत बड़ा रोल था। तो कैसी लगी बच्चों आज की वीडियो? पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिएगा, आपके काम की है तो अपने और अपने फ्रेंड्स को भी इसको शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका बेनिफिट मिले। चैनल पर नए हैं तो अभी चैनल को रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। पास ही बने हुए नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करिए, सिलेक्ट करिए ऑल को, ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। इस इसके बाद जो अगली वीडियो इस कड़ी में होगी वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की आत्मकथा होगी। आत्मकथा का अर्थ होता है व्यक्ति जो अपने बारे में खुद अपनी कथा कहता है उसको आत्मकथा कहते हैं। तो एक पाठ है जिसके माध्यम से मैं बताऊंगी कि गांधी जी ने अपनी आत्मकथा को किस तरह से लिखा था। अगली वीडियो में मैं आपको उनकी आत्मकथा बताऊंगी, तो बने रहिए चैनल के साथ। और वीडियो पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगली वीडियो में फिर से आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।